आपको दिख रहा होगा ये हमारा गांव है, ये हमारे खेत हैं और ये हमारे आम के बाग हैं। और इस वीडियो में हम आम के बाग के बारे में और जानेंगे। नमस्कार दोस्तों, मुझे आशा है आप लोग स्वस्थ मस्त और तंदुरुस्त होंगे। ये आम का पेड़ है जो अभी नया नया लगा है और इस पर दूसरी या तीसरी बार फसल हुई है। ये साल में एक बार फसल होती है। तो ये अभी नया पेड़ है। इसी के साथ साथ थोड़े छोटे छोटे पेड़ भी हैं जो अभी दो तीन साल पहले लगे हैं। तो ये आप देख रहे होंगे, ये सारे हमारे हैं। और इसके साथ साथ ये पूरा जितना आपको दिख रहा है दूर दूर तक, ये सारे आम के ही बाग हैं। आम के बाग हैं जिसे गांव में कॉलम कहा जाता है। अब बाग और बगीचे में तो अंतर पता ही होगा, दूर दूर तक देख रहे हैं कि ये खाली आम के बाग ही हैं। ये सामने आपको केले का पेड़ दिखाई दे रहा है, ये जो पेड़ है ये केले का पेड़ है। तो ये जो आपको यहाँ आसपास दिखाई दे रहा है ये सारे मेरे हैं और ये हमारे हैं, हमारी फैमिली के हैं। और जो दूर दूर तक दिखाई दे रहा है ये सभी हमारे रिश्तेदारों के हैं, जो हमारा पूरा गाँव है। तो अब मैं पूरा तो आपको दिखा नहीं सकता। अब इसमें क्या है कि अलग अलग क्वालिटी के आम होते हैं, ऐसा नहीं है। इसको मालदा बोला जाता है, ये जो है ये मालदा है, इसको लंगड़ा बोला जाता है दिल्ली में। अब अलग अलग जगह अलग अलग नामों से पुकारा जाता है। इसको कलकतिया बोला जाता है। ये खट्टा होता है और अचार में बहुत अच्छा होता है। इसी के साथ जो यहाँ ये गुलाब खास होता है, इसको सिंदूरी भी बोला जाता है। ये जो पीछे आप देख रहे हैं ये गुलाब खास होता है, इसको सिंदूरी भी बोलता है। सिंदूर के कलर का आम होता है, आपने बाज़ार में देखा होगा, जो देखने में बहुत ही अट्रैक्टिव लगता है। तो अभी ये बहुत छोटे छोटे आम हैं, अभी इनकी पकड़ नहीं आई है। अभी धीरे धीरे ये पकेंगे, पकने के बाद ये पीले हो जाएंगे। अभी हरे हैं जैसा कि आप लोगों को पता ही है, लेकिन इनको पकने से पहले ही तोड़ लिया जाता है, क्योंकि अगर पकने तक रखा जाएगा तो लोग तोड़ तोड़ के ले जाते हैं। अभी जैसे आप देख रहे हैं जितने भी नीचे आम आपको नहीं दिखेंगे। नीचे क्या होता है कि यहाँ पे कोई सिक्योरिटी नहीं होती, आपको सिक्योरिटी लगानी पड़ती है, इसको घेरना पड़ता है। जैसे आप सामने देख रहे होंगे थोड़ा सा घेर रखा है, लेकिन यहाँ कोई सिक्योरिटी नहीं होती है, तो इस वजह से तोड़ लिए जाते हैं। तो इसी तरह ये मैंने थोड़ी क्वालिटीज़ बताई है आपको आमों की। इसी तरह यहाँ पर जितने भी आम के बाग दिखाई दे रहे हैं वहाँ बहुत तरह के अलग अलग क्वालिटीज़ के आम होते हैं और आम के सीज़न के हिसाब से भी होते हैं। जैसे यहाँ जर्दा होता है, जर्दा जर्दा आम जो है वो बहुत छोटा होता है, छोटा आम होता है साइज़ में, लेकिन बहुत स्वादिष्ट होता है, वो सबसे पहले पकता है। और उसी के साथ एक कांच भोग भी होता है। कांच भोग का कांच का मतलब है कच्चा, वो कच्चा आम होता है, उसको कच्चा आम ही खाते हैं। पकने के बाद वो सड़ जाते हैं। कई आमों की क्वालिटी ऐसी होती है जो सड़ जो पकने के बाद सड़ जाते हैं। तो ऐसे आमों का क्या करते हैं लोग, ऐसे आमों को लोग अचार में बनाते हैं, अचार बनाते हैं। अब ये देख रहे होंगे केले का पेड़ अभी भी मैंने आपको दिखाया था, तो एक केले का पेड़ है और इससे ज़्यादा तो कुछ है नहीं दिखाने को। और ये इसी तरह दूर दूर तक अगर आप देखेंगे तो दूर दूर तक इसी तरह आम के बाग है। तो ये हमारा एक बाग था जो यहाँ दिख रहे हैं। इस बाग में अभी बारह पेड़ हैं अलग अलग आमों की क्वालिटी के। तो चलिए आगे मैं दूसरा आपको दिखाता हूँ, एक और है हमारे भाई का। ये देखिए कितने पास पास में पेड़ लगे हैं और ऊपर जाके ये बिल्कुल एक दूसरे से चिपक जाते हैं। देखिए यहाँ जितने आप गिन सकते हैं कितने पेड़ हैं। तो ये ये जो ऊपर ऊपर से देख रहे हैं ये एक जने का होता है। जैसे यहाँ से थोड़ा ऊपर हो रहा है तो ऊपर का मतलब क्या है कि इतना एक फैमिली का है, जितने हमारी एक फैमिली है उनका है। और ये भूसा होता है यहाँ पे घर बनाने के लिए।
अब ये भी है, तो पूरे अलग अलग होते हैं। अब जैसे ये पूरा दिखाई दे रहा है सब सारा आपको, तो ये एक एक फैमिली का होता है। अब एक फैमिली में आज की डेट में पांच भाई हैं, छः भाई हैं, कहीं दो भाई हैं। अब ये जो आपको इतने सारे पेड़ दिखाई दे रहे हैं, तो ये कम से कम आठ नौ भाइयों के पेड़ हैं इतने। और देखिए कितने पास में लगा रखा है, कितना अच्छा लग रहा है दूर से देखने में। और इनकी फसल भी अच्छी खासी होती है। अभी ये दिखाई दे रहा होगा आपको, ऊपर इसके नीचे है, ऊपर थोड़े से आम दिखाई दे रहे होंगे, नीचे की तरफ नहीं है, नीचे नई नई कोपली हैं। ये केले का फिर पेड़ फिर एक बार आ गया। तो देखते चलिए, आनंद लेते रहिए। ये खोपड़ी होती है, ये इसकी सिक्योरिटी के लिए लोग बैठे होते हैं जो कि बंटवारे पे होते हैं। बंटवारे का मतलब क्या है कि अगर वो सभी चीज़ें, अब जैसे उनके कभी होता है कि पांच आम में से एक आम उनका होगा, जब टूटता है ये तो पांच फसल में से चार फसल मालिक की होती है, एक फसल जो इसकी रखवाली करते हैं उनकी होती है। तो ऐसे अलग-अलग हिसाब होता है। कभी-कभी आधा-आधा भी होता है, जब इसमें दवाई डलती है, नीचे खुदाई होनी ज़रूरी होती है फसल से पहले, फिर पानी की व्यवस्था देखनी होती है, सिक्योरिटी रखनी होती है, फिर तोड़ते टाइम इसको तोड़ा जाता है बोरी से। ऐसा अब सोचिए इतना बड़ा पेड़ है, इसमें दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार आम है, तो ये तोड़ा कैसे जाएगा? तोड़ने के लिए क्या होता है, एक दो व्यक्ति ऊपर चढ़ जाते हैं और दो तीन व्यक्ति नीचे रहते हैं। वो नीचे वाले क्या करते हैं, उनको नीचे कैच करते रहते हैं बोरी से, क्योंकि अगर नीचे सीधा आम टूटा, नीचे सीधा आम गिर जाएगा तो वो ख़राब हो जाएगा, टूट जाएगा, पिचक जाएगा। पके हुए आम तो वैसे ही फूट जाएंगे। तो इनको बहुत सिक्योरिटी से तोड़ा जाता है। तो ये, ये एक और खोपड़ी है, और इसके साथ मैं आपको थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए, एक और चीज़ बढ़िया चीज़ दिखाऊंगा, लीची का पेड़ दिखाऊंगा आपको, जो कि हमारा ही है। तो चलते चलते थोड़ा सा थक गया हूँ मैं, तो आवाज़ में आपको लग रहा होगा। यह भी और है, देखते चलिए। देखिए एक आम मिला मुझे, ये आम गिरा हुआ आम है, ये किसी और का बाग है, तो अगर गिरा हुआ आम है तो आप उठा सकते हैं, तोड़ नहीं सकते हैं किसी और के में से, या कच्चा आम तोड़ने का तो कोई फ़ायदा ही नहीं है। तो ये दो आम मुझे मिले हैं, ये किसी और के बाग है, किसी और के मतलब हमारे ही भाई के ही हैं, हमारे चाचा ताऊ के ही हैं, लेकिन किसी और का है। तो आप गिरा हुआ आम उठा सकते हैं, गिरा हुआ आम कोई भी उठा सकता है, लेकिन आम तोड़ना नहीं है, फालतू में आम तोड़ना नहीं है, क्योंकि कच्चा आम किसी लायक नहीं होता। और अगर आपको अचार बनाने के लिए चाहिए तो आप यहाँ घूम सकते हैं, अपने आप आपको इतने सारे आम गिरे हुए मिलेंगे, आप सभी आमों को उठा सकते हैं, उठाने के लिए सब है। अब यहाँ कुछ लोग बदमाशी करते हैं, जैसे ये जिनके बाग नहीं है, जिनके पास आम के पेड़ नहीं है, तो क्या करते हैं, भैंस लेके आते हैं और भैंस पर चढ़ के आम तोड़ लेते हैं। तो आम तोड़ना गलत है, आप बीन सकते हैं नीचे पड़े हुए, जैसे आप देख रहे हैं दो आम मैंने यहाँ से उठाए हैं, देखिए कितने तरोताज़ा आम है। और ये क्वालिटी देख रहे हैं आप, ये जो गिरा हुआ है ना, ये कच्चे आम का पेड़ का लगा हुआ आम है। शहर में जो आम आता है वो साफ़ सुथरा आम आता है, उसमें ऐसा कुछ नहीं होता। और एक इंटरेस्टिंग चीज़ बता रहा हूँ, ये पानी भरा हुआ है। अब यहीं कहीं दूर दूर तक सुलभ शौचालय तो बनाए गए, स्वच्छता अभियान तो चलाया गया, लेकिन यहाँ पे ये चीज़ अप्लाई नहीं होता है। वहाँ देख रहे हैं आप, वो देखिए किसी को मैं समझाता हूँ क्या है ये। ये पानी भरा होता है, अगर किसी को लेटरिन लेटरिन लग गई तो यहीं आसपास कहीं बैठ जाता है और फिर ये धोने के काम आता है। माफ़ कीजिएगा, लेकिन ये ज़रूरी चीज़ थी यहाँ पे, इसलिए मैंने बताना ज़रूरी समझा। अब ये देखिए ये क्या हो रहा है, नया पेड़ लगाया जा रहा है। अभी दिखाऊंगा वहाँ पर भी जाके मैं, नया पेड़ लगाया जा रहा है, वहाँ पर भी बात करेंगे हम चल के। ये है लीची का, उत्तरी लीची तो लाल हो गई भाई, लीची तो लाल हो गई भाई, मज़ा आ गया। मैं दो तीन दिन पहले देख के गया था, ये सारी हरी थी, लेकिन देखिए अब लीची लाल हो गई, कमाल हो गया भाई। अब तो घर तक खबर पहुंचानी पड़ेगी कि लीची लाल हो गई, लीची का सीज़न आ गया। ये देखिए लीची लाल हो रही है, अभी पूरी पकी नहीं है, दो तीन दिन शायद और लगेंगे इसमें। तो ये हमारा पेड़ है, एक सिंगल पेड़ है यहाँ पर, और इसके साथ एक और लीची का पेड़ ये रहा, ये हमारे भाई का ही है, चाचा ताऊ का। तो ये लीची का पेड़ है, देख रहे होंगे आप, इसी तरह लीची होती है और गुच्छे में से तोड़ी जाती है। तो आप चाहते हैं इसको पास से भी जाके मैं दिखाऊं तो थोड़ा सा पास में भी जाके दिखा देता हूँ। नीचे मैंने आम रख दिया था, उसको उठा लेता हूँ। और ये देखिए हम लीची के पेड़ के पास जा रहे हैं। और वीडियो कैसी पसंद आ रही है, आप चाहते हैं इस तरह की और वीडियोज़ मैं आप लोगों के लिए लाऊं तो ज़रूर बताइए मुझे। ये देखिए पास में से लीची, मज़ा आ जाएगा। ये रहा, आज जाके खबर पहुंचानी है। अभी मैंने ये देखा है, ये देख रहे हैं ये सारी लीची है। हाँ हाँ हाँ। और ये जब हवा चलती है तो पकते हुए एकदम से गिर जाती है, तो इसका केयर करना पड़ता है, देखना पड़ता है, जैसे कि मैंने आपको बताया। और ये एक पेड़ कांच भोग का है, अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको कहा था। ये जो सामने पेड़ दिखाई दे रहा है ये कांच भोग का है। कांच भोग का मतलब क्या है, इसका भोग जो है वो कांच में लगाया जाता है। कांच का मतलब क्या है, कच्चे में लगाया जाता है। और ये दूर दूर तक आप देख रहे होंगे, ये मेरी दादी ने कहा था साढ़े सात बीघा है, तो मुझे पता नहीं है कि साढ़े सात बीघा कितना होता है। ये मैं वीडियो के लास्ट में आपसे कंफर्म कर दूंगा कि ये पूरा बाग कितने में है, कितने बीघा में है। वैसे मैं कंफर्म हूँ कि साढ़े सात बीघा है, लेकिन एक बार फिर से कंफर्म कर दूंगा, क्योंकि मुझे गज के हिसाब से पता है, बीघा बीघा का नहीं पता, लेकिन साढ़े सात बीघा तो होगा। तो चलिए अब जहाँ काम चल रहा है वहाँ हम देखते हैं, वो सामने देखते हैं, वो सारे मेरे ताऊ हैं, भाई हैं कुछ, तो मैं उनके सामने कुछ बोलूँगा नहीं। तो वहाँ पे प्लांटेशन हो रहा है। तो अभी मैं इस वीडियो को रोकता हूँ और फिर आगे फिर बात करता हूँ। की सफलता के बाद अब लीची है आपके सामने। लीची में देखिए लाल हो चुकी है और मार्केट में आने वाली है। और यहाँ पूरे में एक ही लीची का पेड़ है, वो है सिर्फ ये। ये दूसरा लीची का पेड़ है, लेकिन उसमें हुआ नहीं है कुछ। ये इस वीडियो का लास्ट पार्ट है। यहाँ पे देखिए ये हमारा दूसरा कॉलम है और इसमें हमारे अभी तीन चार पेड़ ही हैं, ये हैं बस। और ये खाली ज़मीन होती है। देखिए जब आम का सीज़न होता है तो आम की खेती होती है, और जब आम नहीं होते, आम का सीज़न नहीं होता है, तो उसको जोत कर और इसमें जैसे साग हो गया या कोई फल सब्जी हो गया, ये सब उगा लिया जाता है। ठीक है, तो ज़मीन खाली नहीं रहती है, इसको खोद खाद के कुछ ना कुछ करते रहते हैं। और ये हमारा पेड़ है, बहुत पुराना पेड़ है, ये है लताम भोग का। ठीक है, ये सिर्फ इसमें जूस जूस होता है, तो जैसे आप फ्रूटी पीते हैं ना काट के, इस तरह से फ्रूटी काट के लोग पीते हैं। ये हमारा बम्बई आम है, ये बहुत फेमस है हमारे गाँव में, बहुत अच्छा आम माना जाता है, बम्बई आम है। तो अब की बार तो इतनी फसल नहीं हुई है, आधे अधूरे आम हुए हैं। और ये हमारे भाई हैं जो जा रहे हैं, बड़े भाई हैं। और यहाँ पे प्लांटेशन हो रहा है, मैंने आपको बताया था। तो ये पूरा एनवायरनमेंट है, ये पूरा वहाँ जो मैंने पहले आपको दिखाया था वो कहीं वहाँ दूर था। और ये मुझे नहीं पता कि मैंने पहले 700 बीघा कहा था या 7 बीघा कहा था, ये पूरा 9 बीघा में है, 900 नहीं। तो मैं कंफर्म करूँगा वीडियो की शुरुआत में जाके कि कितना कहा था। ये पूरा 9 बीघा में है, ये जितना भी आप देख रहे हैं ये पूरा कॉलम 9 बीघा में है। और जैसे कि आप नाम में देखते होंगे, ये हमारे ठाकुर पट्टी का जितने भी भाई हैं, 32 फैमिली है, 32 फैमिली मतलब 32 भाई हैं, उन सब का है ये सारा। तो आप लोगों ने रिक्वेस्ट की थी कि सर थोड़ा सा आम के बाग का और डिटेल वीडियो चाहिए, तो वो वीडियो मैंने आप लोगों के लिए दे दिया। तो मुझे आशा है कि ये सब चीज़ें आपको अच्छे लगेगी और आप अच्छे से चीज़ों को देखेंगे और ये सब देख के आपको अच्छा लगा होगा। तो यही गांव है, यहीं आप दिन भर बैठे रह सकते हैं। अभी दिखाऊंगा मैं बैठने की जगह। तो हमारे उस वाले में ये बैठने की जगह होती है, ये बांस के बैम्बू से बनाया जाता है। अभी दिखाता हूँ मैं आपको। तो ये बैम्बू से बनाया जाता है बैठने के लिए, ये पेड़ के नीचे बनाया गया है ताकि धूप ना आए। और ये बैम्बू ट्री, बैम्बू को काट कर और ये बनाया जाता है बैठने के लिए। तो अब मैं इस पर बैठ जाता हूँ। और ये गांव का जुगाड़ है। और ये जिनका है इनके 2-4 पेड़ ही बचे हैं, नए प्लांटेशन नहीं होते हैं। जो गांव छोड़ के चले जाते हैं, बाहर रहने लगते हैं, इन सब चीज़ों पे ध्यान नहीं देते हैं, उनके खाली हो जाते हैं। जैसे इधर भी आप देख रहे हैं खाली है, इधर भी खाली है, सिर्फ 1-2 पेड़ हैं। तो प्लांटेशन करना ज़रूरी होता है, निरंतर रहना जीवन में बहुत ज़रूरी है। तो मुझे आशा है ये वीडियोज़ आपको हेल्प करेगी गांव को देखने में, आम के बागों को देखने में। अब इसी में कुछ लोग आम खुद खाते हैं, अपने रिश्तेदारों में बांटते हैं जब कम होता है, जैसे इस बार कम हुआ है। और जब ज़्यादा होता है तो आम के पेड़ों को बेच भी देते हैं लोग। मतलब आम के पेड़ का बेचने का मतलब क्या है, एक सीज़न के पेड़ को बेच देना। जैसे ये मान लीजिए ये सामने आपको पेड़ दिखाई दे रहा है, इस पेड़ में मान लीजिए 20,000 30,000 आम है, तो उस आम को ऐसे ही देख के और बेच दिया जाता है। जैसे ये 5,000 का बिक गया, 10,000 का बिक गया, जो भी रेट होता है, मुझे रेट के बारे में नहीं पता, तो ये पूरा का पूरा पेड़ बिक जाता है। अब जिसके बहुत सारे आम हैं, तो ये तो मैंने आपको यहाँ का दिखाया है, ये आम के बाग का। इसके साथ साथ हमारे घर के आसपास भी आम के पेड़ हैं, वहाँ पर भी है, तो खाने पीने के लिए वहीं हो जाता है, लोग अपने आसपास रह लेते हैं। यहाँ सिक्योरिटी का बहुत बड़ा कंसर्न है, जैसे कि मैंने आपको कहा गांव में नुकसान बहुत होता है। ये पूरा खुला हुआ है तो यहाँ कोई भी आ जा सकता है, हम सिक्योरिटी हमेशा तो नहीं रख सकते। अब जैसे वो सामने फसल है, तो देखिए साइड में लोगों ने अपने पेड़ पौधे छोटे छोटे लगा रखे हैं ताकि उनकी फसल जो है वो सेफ रहे। यहाँ क्या होता है, बकरी चरने वाले, भैंस चरने वाले आते हैं और सब चीज़ को बर्बाद कर देते हैं।
तो इनसे बचाव का, सिक्योरिटी का बहुत बड़ा कंसर्न है। अगर सिक्योरिटी आप कर पाते हैं तभी आपकी फसल बच पाती है। गांव में सबसे बड़ा कंसर्न यही है, सिक्योरिटी आपको चाहिए। ये देखिए छोटे छोटे बच्चे वहाँ जा रहे हैं, ये छोटे छोटे बच्चे यहीं रहते हैं। अब ये कभी कभी भैंस पे आ भैंस पे चढ़ के आते हैं और तोड़ लेते हैं। तो यही है, कुछ बदमाश तत्व भी हैं। कल ही हमारे कटहल के पेड़ थे, कटहल के पेड़ में से सात थे, सात कटहल थे जो नीचे, छः कटहल नीचे थे और एक कटहल ऊपर था। तो वो सारे के सारे कटहल रात को तोड़ के ले गए, छः कटहल चोरी करके ले गए। अब कटहल बाज़ार में बेच देते हैं। और ये जो पूरा है यहाँ कहीं कहीं कटहल के पेड़ भी है, तो उनमें से पैंतीस कटहल कल के परसों रात को चोरी हुए थे। तो आप देख सकते हैं चोरी चकारी तो होती रहती है। वो सामने बैम्बू ट्री आप देख रहे होंगे, वो बैम्बू ट्री है, इसको यहाँ पर बांस बोलते हैं और इस पूरे को बस बिट्टी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बस बिट्टी। बस बिट्टी का मतलब बांस हो गया और बांस की बिट्टी मतलब जहाँ पर सारे बांस होते हैं। इसी तरह छोटी छोटी चीज़ें हैं गांव से जुड़ी हुई। तो मुझे आशा है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, आपने आम के बाग को देखा होगा और कुछ कुछ चीज़ें यहाँ से समझने की कोशिश की होगी।
मुझे आशा है ये वीडियो।
तो इसी तरह की और वीडियोज़ मेरे को, मुझे अगर टाइम मिला तो और वीडियो अपलोड करने की मैं कोशिश करूँगा। और ये रहा बैम्बू का है, यहाँ पर लोग बैठते हैं। और ये पीछे खेत है, ये खेत और किसी के, हमारे खेत यहाँ नहीं है, हमारे बाग हैं यहाँ सिर्फ आम के। तो मैं आशा करूँगा जितनी जानकारी मुझे थी वो मैंने आपको इस वीडियो में देने की कोशिश की और आपको उसके बारे में बताने की कोशिश की। ये देख रहे हैं, ये पूरा दूर दूर तक आम का है। ये खाली है तो खाली का मतलब क्या है कि ये नुकसान है। यहाँ पेड़ लगाने चाहिए थे पाँच साल सात साल पहले, क्योंकि आम का पेड़ उगने में छः से सात साल लगते हैं कि वो फसल देती है तब। अब ये जैसे देख रहे हैं स्वच्छ भारत अभियान के तहत ये बच्चे हैं, जो स्वच्छ भारत अभियान के तहत यहाँ पे आए हैं सुबह सुबह हाथ में कुछ लेके। तो समझ रहे होंगे आप ये क्या करने आए हैं। तो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाने की भी मैंने इस वीडियो में कोशिश की और हिंदी पढ़ने लिखने से जुड़ी बाकी वीडियोस तो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगी। अभी गांव आया हुआ हूं तो गांव की चीज़ों को अपलोड कर रहा हूं और अब वीडियोस आपको कैसी लगी वो ज़रूर बताइएगा। एक आध वीडियो और अगर मुझे समय मिला और कुछ दिखाने लायक मिला तो मैं आप लोगों को ज़रूर दिखाऊँगा। ये आम के बाग आपको कैसे लगे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और मैं ये नहीं कहूँगा कि इसमें बहुत मेहनत लगी, इतनी मेहनत तो होती है। तो फिर मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। और हिंदी पढ़ते रहिए, सीखते रहिए। साठ वीडियोस की मात्रा का कोर्स आप लोगों के लिए बनाया हुआ है मैंने। साठ वीडियो की मात्राओं के कोर्स से हिंदी सीखिए और उसमें नाम लिखने की वीडियोस, कठिन शब्दों की वीडियोस, शब्द अर्थ की वीडियोस, कहानी की वीडियोस, इमला की वीडियोस सब मेरे चैनल पर अपलोड है, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। फ्री ऑफ कॉस्ट वीडियोस देख सकते हैं, अच्छे से लाभ उठा सकते हैं और हिंदी पढ़ना लिखना सीख सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको मुझसे कोई शिकायत है, आप मुझसे कोई हेल्प लेना चाहते हैं, ऑनलाइन क्लासेस में इंटरेस्ट है, नीचे डिस्क्रिप्शन में Aditya Mohan Thakur Instagram का, फेसबुक का लिंक है, आप वहां पर मैसेज भेज सकते हैं। डायरेक्ट अपना सवाल लिखिएगा, जो भी आपका सवाल है मैं उसको आंसर करने की कोशिश करूँगा। और इसी तरह बने रहें, सीखते रहें, आगे बढ़ते रहें और फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। देखते हैं किस चीज़ की बनेगी। और जल्दी मैं वापस अपने दिल्ली में जाने वाला हूँ और दिल्ली में जाकर फिर मैं आप लोगों के लिए और वीडियोस बना के वाइट बोर्ड के साथ, स्क्रीन रिकॉर्ड के साथ आप लोगों के लिए वीडियोस बनाऊंगा।
कोई कोई सुंदर और बदसूरत नहीं होता। देखिए कैसे लाइट उल्टी तरफ आ रही है तो मैं आपको काला लग रहा हूँ, और यही मैं लाइट सीधी तरफ ला दूंगा तो देखिए कितना गोरा हो गया। तो फेयर एंड लवली से कुछ नहीं होता, लाइट से होता है, कलर से कुछ नहीं होता। देखिए कितना डिफरेंस है, लाइव आपको दिखा दिया मैंने, ये देखिए कितना अंतर है। तो लाइट का सारा खेल है, सुंदरता कुछ नहीं होती, सुंदरता लाइट के हिसाब से होती है, हमारे आसपास के लोगों के हिसाब से होती है। ठीक है, ये डेफिनेशन हमारे समाज की है। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद। अगर आप शुरू से इंग्लिश मैथ सीखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में, हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में learn Hindi, learn basic math और लर्न बेसिक इंग्लिश का लिंक दिया होता है। आप तीनों को लाइन वाइज फॉलो करके सीख सकते हैं। जय हिंद, जय भारत। सीखते रहें, आगे बढ़ते रहें। हरे कृष्णा।